Hi guys, I am Apoorva, welcome back to my YouTube channel MP successors. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश करंट अफेयर की जुलाई मंथ के करंट अफेयर की हम यहाँ पर बात करेंगे। फर्स्ट पार्ट इसका जो जुलाई मंथ के करंट अफेयर का था वो मैंने अपलोड कर दिया था वीडियोस, और ये जो है हमारा सेकंड पार्ट रहेगा। बात करते हैं यहाँ पर तो एक हमारे यहाँ पर टॉपिक है भोपाल गैस त्रासदी से रिलेटेड। तो यहाँ पर है कि भोपाल गैस त्रासदी में दिवंगत व्यक्तियों की जीवित कल्याणियों को एक अप्रैल 2021 से एक हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन दिए जाने की घोषणा की गई है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। बताया गया है कि वर्ष 2011 में राज्य सरकार ने भोपाल गैस त्रासदी के समय जिन व्यक्तियों की मृत्यु हुई थी उनकी पत्नियों को एक हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन राशि देना शुरू किया था, ठीक है। और जो पिछली सरकार थी कमल नाथ की, उनने यह जो पेंशन थी उसको राशि देना बंद कर दिया था। और गत भोपाल गैस त्रासदी की वर्षगांठ पर मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने यह घोषणा की कि उन्हें पुनः एक हज़ार रुपये का मासिक पेंशन दिया जाएगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और ये जो है पेंशन यहाँ पर बताया गया है कि मंत्रिपरिषद ने भोपाल गैस त्रासदी में दिवंगत व्यक्तियों की जीवित कल्याणियों को सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अतिरिक्त एक हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से स्वीकृत करने का निर्णय लिया है। तो ये भी आपको यहाँ पर याद रखना है। बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की। यहाँ पर है लाडली लक्ष्मी योजना से रिलेटेड। तो लाडली लक्ष्मी योजना को शिक्षा और रोजगार से जोड़ा जाएगा, यह घोषणा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने करी है। बात करें यहाँ पर तो बेटी बोझ नहीं बुढ़ापे का सहारा है का विचार समाज में स्थापित करें, मुख्यमंत्री श्री चौहान ने की लाडली लक्ष्मी योजना की समीक्षा। बात करेंगे यहाँ पर तो यहाँ पर है कि मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि लाडली लक्ष्मी योजना को शिक्षा और रोजगार से जोड़ा जाएगा, तो ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और लाडली लाडली लक्ष्मी योजना में पंजीकृत लाडलियों सशक्त, समर्थ, सक्षम और आत्मनिर्भर बनकर समाज में योगदान दे, इसके लिए लाडली लक्ष्मियों को उच्च शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा, रोजगार, स्वरोजगार आदि के लिए हर संभव मार्गदर्शन और प्रोत्साहन उपलब्ध कराया जाएगा। और लाडली लक्ष्मी योजना में बालिकाओं के आर्थिक सशक्तिकरण, कौशल संवर्धन और उन्हें आत्मनिर्भर बनाने के लिए आवश्यक व्यवस्था की जाएगी। इसके लिए योजना को नया स्वरूप प्रदान किया जाएगा। बात करेंगे हम यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक की। नेक्स्ट।
परीक्षा ऐप आप लोगों के लिए लेकर आया है मध्य प्रदेश सीपीसीटी एग्जाम की बेस्ट टेस्ट सीरीज़। अगर आप लोग टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से अपनी तैयारी को सर्वश्रेष्ठ बनाना चाहते हैं और फर्स्ट अटेम्प्ट में ही अपना एग्जाम क्लियर करना चाहते हैं तो परीक्षा ऐप की टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है परीक्षा ऐप की, आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज़ हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में मिल जाएगी और यहाँ पर टोटल आपको ट्वेंटी टेस्ट सीरीज़ यहाँ पर अवेलेबल है। हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में ये टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल हैं और रीजनेबल प्राइस में है। तो जल्दी से जाकर आप लोग टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करें। आपको पता है कि ये जो एग्जाम कंडक्ट होने वाला है सीपीसीटी का अगस्त 2021 में आने वाला है। उसके बाद आप, आपका अक्टूबर में है और यह एवरी टू मंथ में आपका आता है। यहाँ पर कूपन कोड यूज़ करना ना भूलें, एम सक्सेस फिफ्टी यानी M S U double C E double S five zero, तो आपको फ्लैट फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। Thank you.
Topic हमारा है करंट अफेयर का जुलाई मंथ का। और ट्रिप एडवाइज़र अवार्ड दिया गया पर्यटन विभाग को, तो मध्य प्रदेश पर्यटन विभाग को ट्रिप एडवाइज़र अवार्ड दिया गया है, तो ये भी आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश करंट अफेयर आपके सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है जो मध्य प्रदेश में है, जैसे एम पी पी एस सी और भी एमपी स्टेट लेवल के आपके जितने भी एग्ज़ाम होते हैं जो MPPEB द्वारा कंडक्ट होते हैं। इसके साथ ही मध्य प्रदेश में जो अदर एग्ज़ाम हैं जैसे आपके अभी ए डी पी ओ एग्ज़ाम ये ठीक है लॉ वालों के लिए निकाला गया है, तो उसमें भी आपके जो है इस टाइप से करंट अफेयर और MP GK वगैरह का पोर्शन उसमें रखा गया है, उसमें भी आपके ये आएंगे, ठीक है। और भी जो अन्य एग्ज़ाम हैं मध्य प्रदेश में जो कंडक्ट होते हैं उसमें भी आपको देखने को मिलते हैं। बात करेंगे आगे हम यहाँ पर ट्रिप एडवाइज़र अवार्ड की, तो मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विभाग विकास निगम, ठीक है, मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम की बारह इकाइयों को वर्ष 2021 के लिए trip advisor annual travellers award और ग्वालियर स्थित तानसेन रेजिडेंसी को trip advisors traveller choice category का best of the best award 2021 दिया गया। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं। मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम की बारह इकाइयों को trip advisor annual travellers award और ग्वालियर में जो तानसेन रेजिडेंसी है उसको trip advisor travellers choice category का best of the best award दिया गया है, ठीक है, 2021 के लिए। बात करेंगे आगे तो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि विश्वविख्यात पर्यटन मार्गदर्शी संस्था trip advisor United States of America से अवार्ड मिलना प्रदेश के लिए गौरव की बात है। बात करेंगे यहाँ पर तो मध्य प्रदेश में पर्यटन के विकास से प्रदेश की संस्कृति और धरोहर को संरक्षित रखने के साथ रोजगार के अवसर भी उपलब्ध होंगे। बात करेंगे हम अब आगे यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक की, जिसमें है अटल स्मृति स्मारक का लोकार्पण। यहाँ पर हम बात करेंगे अटल स्मृति स्मारक के लोकार्पण की, तो यहाँ पर बताया गया है कि मुख्यमंत्री श्री चौहान ने बुरहानपुर के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी की स्मृति में अटल स्मृति स्मारक का लोकार्पण किया है और उन्होंने स्मारक में पुष्पांजलि भी अर्पित की और पौधारोपण भी किया है। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है कि अटल स्मृति स्मारक का लोकार्पण कहाँ हुआ है, तो ये हुआ है बुरहानपुर में।
ठीक है, ये इतना आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर है मास्क अप बुरहानपुर अभियान का शुभारंभ। बात करें तो मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने मास्क अप बुरहानपुर अभियान का शुभारंभ भी किया है और बुरहानपुर जिले की पहचान केले की फसल के प्रतीक चिन्ह को मास्क लगाकर नागरिकों को मास्क लगाने के लिए प्रेरित भी किया है। तो ये आपको याद रखना है कि मास्क अप बुरहानपुर अभियान कहाँ पर चलाया गया है, तो बुरहानपुर में। और इसके साथ ही यहाँ पर आपको ये याद रखना है कि बुरहानपुर ज़िले की पहचान कौन सी फसल से है, तो ये है केले की फसल से। ठीक है, ये इम्पोर्टेंट है टर्म। बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक की। यहाँ पर है कि शहीद मंगल पांडे को किया नमन। तो बात करें अगर हम यहाँ पर तो मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने शहीद मंगल पांडे की जयंती पर उन्हें नमन किया और श्री चौहान जी ने अपने निवास पर शहीद मंगल पांडे के चित्र पर माल्यार्पण किया। यहाँ पर अगर हम बात करें तो मंगल पांडे के बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं, इसलिए मैंने इस टॉपिक को यहाँ पर डाला है। बात करें अगर हम यहाँ पर तो देश की आज़ादी की लड़ाई का पहली बार शंखनाद करने वाले अमर शहीद मंगल पांडे की एक सौ चौरानवेवीं जयंती थी और उनका जन्म जो है 19 जुलाई 1827 को उत्तर प्रदेश के बलिया में हुआ था। तो ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए कि इनका जन्म कहाँ हुआ था और कब हुआ था। तो इनका जन्म उत्तर प्रदेश के बलिया में 19 जुलाई 1827 को हुआ था और वे ईस्ट इंडिया कंपनी की चौंतीसवीं बंगाल इन्फेंट्री के सिपाही थे और उन्हें आज़ादी की लड़ाई के नायक के रूप में भी सम्मान दिया गया है। और अंग्रेज़ों को डर था कि मंगल पांडे ने विद्रोह की जो चिंगारी जलाई है वह देश भर में कहीं ज्वाला ना बन जाए, इसलिए तय तारीख से 10 दिन पहले ही यानी कि 18 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दी गई थी। और भारत के स्वाधीनता संग्राम में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका को लेकर भारत सरकार द्वारा उनके सम्मान में सन उन्नीस सौ चौरासी यानी 1984 में एक डाक टिकट भी जारी किया गया। तो ये आपको याद रखना है इनका जन्म और उनका जन्म स्थान। ठीक है, बात करते हैं यहाँ पर हम नेक्स्ट टॉपिक की। मध्य प्रदेश द्वारा देश में सबसे सस्ती और सौर ऊर्जा का कीर्तिमान। बात करेंगे यहाँ पर तो आगर के बाद यानी आगर मालवा के बाद शाजापुर में सबसे सस्ती सौर ऊर्जा मिलेगी, यह घोषणा भी की गई है। तो मध्य प्रदेश द्वारा सबसे सस्ती ऊर्जा का जो कीर्तिमान मिला है उसके बारे में हम यहाँ पर जान लेते हैं। यहाँ पर है कि राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर के निवेशकों का मध्य प्रदेश में सौर ऊर्जा स्थापना में विश्वास बढ़ा है और मात्र एक हफ्ते में ही आगर सौर ऊर्जा प्लांट परियोजना के लिए प्रदेश की सबसे कम bid two point triple four and two point four five nine रुपये यूनिट प्रति यूनिट प्राप्त करने के बाद शाजापुर सोलर प्लांट के लिए निवेशकों ने भारी उत्साह यहाँ पर दिखाया है। तो ये आपको बस यहाँ पर याद रखना है कि सौर ऊर्जा में मध्य प्रदेश ने नया कीर्तिमान स्थापित किया है, ठीक है, देश में। तो इतना आपको इसे क्वेश्चन से याद रखना है।
ठीक है, और इसमें पहले फर्स्ट था महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र के बाद यहाँ पर एक सेकेंड, यहाँ पर बताया गया है कि शाजापुर सोलर प्लांट के लिए निवेशकों ने उत्साह दिखाया है। और यहाँ पर बताया गया है कि देश में महाराष्ट्र के सबसे कम टैरिफ 2.42 और 2.43 प्रति यूनिट को भी मध्य प्रदेश के शाजापुर और आगन ने क्या किया है, पीछे छोड़ा है। ठीक है, तो यहाँ पर ये आपको याद रखना है, शाजापुर सोलर प्लांट की पहली इकाई के लिए 2.37 रुपये, दूसरी के लिए 2.38 रुपये और तीसरी ऐतिहासिक टैरिफ 2.36 रुपये प्रति यूनिट पर पहुंच गई है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर हम बात।